आज की बीटी टिप्स है गोल्डन पिल उफ मास्क तो इसके लिए मैंने लिया यहां पे जेलेटन और यह हलाल है और अगर जेलेटन नहीं मिले आपको तो आप लोग अगर-अगर पॉटर भी ले सकते हैं वह सबजियों से बनावा होता है और लेकिन यह भी हलाल है मैंने उल्लाइन मंगवाया था और इसमें हम डालेंगे गोल्डन पॉडर और इसमें जितने भी इंग्रेडियंट से यह भ और इसमें हम डालेंगे मिल्क यह गर्म मिल्क लिया है मैंने और थोड़ी सी हल्दी तो हम यह बनाने स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम लेंगे जेलेटन टूटेबी स्पूल इसमें हम डालेंगे हल्दी हल्दी हाफ टेबिल स्पून यह मैंने गॉल्डन पॉडर यह हम डालेंगे वन टेबिल स्पून भरके और इसे मिक्स करेंगे मिल्क के साथ गरम मिल्क यह अब इसको पंद्रा सेकिंड के लिए माइक्रो में भी रख सकते हैं यह मिक्स कर लिया है इस बोल को हम इसके अंदर रखेंगे और इसको मिक्स करेंगे पानी कि Franken लिए और इसको अदर करेंगे और इसको मिक्स करेंगी यह यहत एक मिक्स हो गया और यह पैस बन गया एक है अजसे पहले हम अपने फैस को दोलेंगे दोने के लिए कर लेंगे कोशिश की जिएका के फैस पे कुछ नहीं लगा हो दोले और दोने के बाद अच्छाजार ड्राई कर लें इसको यह रखल गरम है पर हम इसको पूरे कर लगाएंगे कि इसको पूरे मीख पर लगाएंगे और खूड़ देंगे पांदरा से बीस मिनट में जब राइ हो जाएगा तो इससे पिल्उफ करेंगे तो आभी हम वेट करते हैं कि यह द्राइ हो जाए कि अच्छा से ट्राइ हो गया है कि अच्छा से ट्राइ हो गया है कि पिल अफ कर लोगे इसका सूखना जरूरी है वहना फिर यह पिल नहीं होगा इससे आपके जो स्कीन पर छोच छोड़े बाल होते हैं वह भी निकल दाएंगे और इसकीन आपकी फियर हो जाएगे है कि अच्छा से अच्छा आप कि आप कि देखिए कि यहां की देखर एंए कि तुमें आप हाद कर दो आप और यह आराम से उतर जाता है यह देखेंगे ब्लेक हैंड वाइट हैंड साफ हो जाएंगे और स्किन फियर हो चौना में टाला है अलदी हलिऊंगे हैं दान्य हैनो की जात्र दाना मेंने डाल ह है अधियर gua जम जाए तो इसको माइक्रोम में रख लें दस्टे पंगर लगाएगा पूरे चेहरे पर लगाने के बाद इसको छोड़ दिएगा जब यह अच्छा सा ड्राय हो जाए फिर पिल आफ कि जाएगा और इससे आपके बिलेखेंड निकलेंगे इसमे मैंने डाला है मिल्क, मिल्क भी सकीन को फियरर दाइपने दाघ दूर करते हैं सस्कीन को मैस करते हैं जलेटन यह अगर आफ कि टोगर आफेलने चैनल सब्सक्राइब करनाइगा यह ओंना में अजी यह तो आफेलता है स्किन के लिए अच्छा है और इसे स्किन आपकी वाइट होगी दागत बज़ूरों के और यह स्किन होगी तो मुझे यूटूब पर कोमेंट्स करें मेरी कोशिश होती ही कि मैं सब को आंसर दूँ जैसे मैंने अभी पानी गरम करके उसमें रखाता है वैसी भी कर सकते हैं तो यह बनाएगा मुझे बताएगा कैसे लगा अच्छा लगे थम्सब के जिएगा कॉमेंट देजएगा मेरी वीडियो का मुनी फैमिली फ्रेंड में श्यर्ट करेंगे